Hello everyone, this is Amayraa. I am a spiritual life coach, motivational speaker, tarot card reader, numerologist and a vastu expert. और मैं हाजिर हूं आपके सामने आपके अक्टूबर मंथ का टेरोस्कोप लेकर के। बात करेंगे हम सभी राशियों के बारे में और अब फाइनली पहुंच गए हैं हम हमारी राशि जो है सेजिटेरियस यानी कि धनु राशि। तो धनु राशि वाले जो हैं वो फायर एलिमेंट होते हैं, हर चीज़ उनको बहुत जल्दी करना पसंद होता है, मतलब they are the action taker, सिर्फ बातें नहीं करते हैं, एक्शन लेने में विश्वास रखते हैं। तो आपके लिए अक्टूबर का महीना क्या कुछ लेकर के आया है? कार्ड्स आपके लिए आए हैं रोमांस, ट्रू लव, क्या बात है, प्यार ही प्यार, make a wish, the hermit, eight of cups, the hermit again, it's in possibilities, wheel of fortune, nine of wands, the sun and eight of Ariel. Hermit repeat हुआ है आपकी रीडिंग में, तो इसका मतलब यूनिवर्स बोल रही है कि इस महीने खुद से बात करना बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बाहर वालों की तो बहुत सुन ली, इस बार खुद की सुन के भी देख लो तो लाइफ में चीज़ें शायद सही हो जाएंगी, है ना। खुद के साथ समय बिताइए। आप यहाँ पे मुझे बाकायदा अगर आप देखोगे इस कार्ड को तो यहाँ पे जो इंसान है वो बिल्कुल जंगलों में जाकर के मेडिटेट कर रहा है और फिर जाकर के वो इस चीज़ को हासिल कर पा रहा है कि वो खुद के साथ बातचीत कर सके। तो बाबा आप कलयुग में हो, कहाँ अपना घर वर छोड़ करके जाओगे, है ना, जंगलों में मेडिटेशन करने के लिए? Not possible, not happening. तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप घर पे दस मिनट बैठना शुरू कर दो, उससे बड़ा पुण्य वैसे भी कुछ नहीं मिल सकता, क्योंकि कलयुग में भगवान का नाम लेने से ही मुक्ति मिल जाएगी, मोक्ष मिल जाएगा। आप तो फिर भी बैठ के उसका ध्यान करने वाले हो, तो पता नहीं क्या-क्या मिल जाएगा। तो ये करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। मेडिटेशन ऑटोमेटिकली अपने आप में एक रेमेडी होती है जो सेजिटेरियस आपके लिए बहुत स्ट्रांगली जो है इस महीने के लिए आ रही है। बात करते हैं आपकी लव लाइफ के बारे में। कार्ड आया रोमांस एंड ट्रू लव का, साथ में make a wish. This is a magical moment, make a wish and enjoy its manifestation. मेरी ये रीडिंग देखते सुनते व-, मतलब वक्त अभी अगर कोई भी इंसान आपके दिमाग में आ रहा है लव को लेकर के, रोमांस को लेकर के, तो मेरी जान वो सच्चा प्यार है आपका, है ना, उसको जाने मत देना अपनी लाइफ से। वो सच में आपसे बहुत प्यार करते हैं, चाहे वो लड़की है लड़का है, है ना, जेंडर स्पेसिफिक नहीं होती हैं रीडिंग्स। अगर आप उनसे रिलेटेड कोई विश मांग लोगे ना इस महीने, तो वो फुलफिल होने के बहुत ज़बरदस्त चांसेस बनने वाले हैं। This is a romance for a life time एक तरीके से। कुछ लोगों के केस में जहाँ पे रोमांस बहुत मिसिंग लग रहा था रिलेशनशिप के अंदर, ऑलरेडी मैरिड है बहुत सालों से, ज़िंदगी बस चल रही है और रोमांस थोड़ा सा मिसिंग है, तो मैं बोलूँगी कि अक्टूबर का महीना वापस से आपके रिश्तों के अंदर वो रोमांस आपको महसूस कराने वाला है। तो आप बिल्कुल तैयार हो जाइए, क्योंकि इस समय बहुत ही अच्छा बीतने वाला है अपने पार्टनर के साथ में, आपके लव के मामले में, रोमांस के मामले में समय बहुत ही अच्छा रहेगा।
Eight of cups and nine of wands की एनर्जी है, यानी कि किसी चीज़ को लेकर के गिव अप करने वाले हो। ये ये मैसेज काम से रिलेटेड है मुझे, या तो किसी प्रोजेक्ट पे बहुत टाइम से काम कर रहे थे, आपको सफलता नहीं मिली है, तो आपको गिव अप की फीलिंग आ गई है कि हो गया यार, इसको छोड़ो और आगे बढ़ते हैं। You are just feel tired of working on this single project, है ना। बहुत टाइम से किसी एक चीज़ पे काम कर रहे हो बट वो पूरी नहीं हो रही है, बिल्कुल लास्ट स्टेज पे आके रुक जाती है, तो फाइनली आप ना उस प्रोजेक्ट से मुंह मोड़ करके आगे बढ़ना चाहते हो। तो मैं बोलूँगी कि नहीं यार, ऐसा नहीं करो, सिर्फ एक लास्ट कड़ी वहाँ पर बाकी है, एक लास्ट पड़ाव वहाँ पर बाकी है, बस वो क्लियर कर लोगे तो सन की एनर्जी आगे बैठी है, यानी कि इस प्रोजेक्ट के करने से आपका भविष्य जो है मुझे बहुत उज्जवल नजर आ रहा है। आपका कोई भी काम जो है सरकारी महकमे से अगर ताल्लुकात रखता है या गवर्नमेंट के थ्रू होना है तो वो इस महीने हो जाएगा। गवर्नमेंट की सपोर्ट जो है इस महीने आपको बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। अगर आप सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो भी ये समय अच्छा है। किसी तरीके कोई एग्जाम्स होने हैं जिसकी वजह से सरकारी नौकरी मिलेगी तो भी ये समय आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। काफ़ी केसेस में मुझे यहाँ पे बहुत अच्छे एग्जाम्स दिखाई दे रहे हैं। किसी की इच्छा है I P S I S मिलने की तो यूपीएससी के माइट भी एग्जाम्स होंगे मे बी अक्टूबर के मंथ में। I am not aware, I am just saying whatever I am seeing on the cards, right. आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं व्हील ऑफ फॉर्च्यून और हर्मिट का कार्ड है। तो ये जो आप मेडिटेशन की सलाह मैंने आपको दी, अगर आप ऐसा करते हो तो इससे सिर्फ आप अपने अंदर बदलाव नहीं लेकर आओगे, आपकी किस्मत में भी बदलाव आ जाएगा। बहुत सारी चीज़ें आपके लिए पॉजिटिव होने वाली है। आने वाला वक्त आपके लिए सुपर डुपर पॉजिटिव है। सन और व्हील ऑफ फॉर्च्यून का आना मतलब है कि जो वक्त का पहिया है ना, वो हर तरीके से बहुत ही फॉर्चुनेट होकर के आपके टुवर्ड्स आ रहा है, यानी कि चीज़ें सारी जो है आपके काम बनेंगे, फेवर में जाएंगी, आपकी चीज़ें बहुत अच्छी होंगी। जहाँ पर अर्जेंट पॉसिबिलिटीज़ का मतलब भी है कि जहाँ पे आपको लगेगा कि यार सारे रास्ते बंद हो गए, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा क्या करूँ, चलो वहाँ पे भी आपके लिए रास्ता निकल के आने वाला है। इस तरीके का जादू होगा। तो आप समझ रहे हो कि कैसे यूनिवर्स जब सपोर्ट करने पे आती है, तो मैं बोलती हूँ ना कभी कभी जब आपका वक्त समझ लो आ गया ना, तो आप जिधर भी बैट घुमाओगे उधर ही चौका छक्का लग जाएगा। और जब समय नहीं होता ना, कितनी भी प्रैक्टिस करके आ जाओ, खूब मेहनत करो, बॉल जो है एक बॉर्डर क्रॉस करके कहीं नहीं जा रही होती, वहीं की वहीं आपको मिलेगी। तो मैं बोलूँगी आपका वक्त अच्छा आ गया है तो चीज़ें आपके फेवर में जाने वाली हैं, सब कुछ अच्छा अच्छा ही होने वाला है। हेल्थ वाइज भी कोई मेजर प्रॉब्लम्स नहीं है, थोड़ा ध्यान रखिए, हाई बीपी की प्रॉब्लम हो सकती है, उससे ज़्यादा ऊपर कुछ ऐसा परेशानी वाली बात नहीं दिख रही। आपका एंजल मैसेज रहेगा सेजिटेरियस एक्नॉलेजमेंट, है ना। Look after yourself by acknowledging your desires and needs and taking steps to meet them. Examine and note your gifts, talents and achievements. That's what we are saying in the reading also. यहाँ पे मेक अ विश का कार्ड भी आया है कि आप जो कुछ भी अचीव करना चाहते हो ना, उसकी एक लिस्ट बना लो और एक्नॉलेज करो कि I want this success, I am this, I want this. उन सब चीज़ों को एक्नॉलेज करो, एक्सेप्ट करो। वो करोगे तो आप देखोगे कि कितने चेंजेस आते हैं उससे। अफर्मेशन पूरे महीने जो आप यूज़ कर सकते हो वो है I acknowledge who I truly am, यानी कि मैं इन रियल क्या हूँ, मैं फाइनली उसको एक्नॉलेज करना शुरू करूंगा। और ये हर्मिट का जो कार्ड डबल यहाँ पे आया है, ये भी आपको यही बोल रहा है कि खुद से मिलो। ये महीना खुद से मिलने के लिए है, खुद से बात करने के लिए है, उससे बहुत पावर मिलने वाली है आपको।
आइए अब हम देखते हैं कि आपका जो है इस मंथली स्पेल या रिचुअल जो आप परफॉर्म कर सकें वो क्या रहेगा। ये डेक हमने हमारी रीडिंग्स में नया इंट्रोड्यूस किया है। देखते हैं आपको, अगर आपको ये पसंद आ रहे हैं रिचुअल्स वगैरह तो आप हमें बताइए, हम और इस तरीके के कोई ना कोई रिचुअल्स अपनी रीडिंग्स के अंदर ऐड करेंगे। ट्रू लव तो मिल ही रहा था, मेक ए विश भी मैंने बोल दिया था, फिर भी कार्ड आया आपके लिए तो लव स्पेल का। तो क्या चाहिए? Temple of love. Set up a small table, है ना, एक छोटा सा टेबल लीजिए, cover it with a red scarf of cloth. उस टेबल के ऊपर आप एक लाल रंग का कपड़ा बिछा दीजिए। Adorn it with the objects that signify love. उस पर ऐसी ऐसी चीजें रखिए जो लव को सिग्निफाई करती है, जैसे कि रेड कैंडल्स हो गए, रूबी कलर के बाउल्स रख दिए आपने, छोटे छोटे से लाल कलर के बाउल्स रख दिए, है ना, रोजेज रख दो, ए स्टैचू ऑफ वीनस रख दो, और, अ, और Adonis water stirs your feeling and senses, give the area a good smudging, है ना, धूप वगैरह जला दो, रोज की आती है ना अगरबत्तियां बनी हुई, वो जला सकते हो आप वहां पर। With sage to purify the space, sage भी इसलिए जलाने के लिए बोलते हैं कि उससे चीजें जो है प्योरीफाई हो जाएं। Anoint your candles with oil of neroli. Neroli नाम का एक ऑयल आता है, गार्डेनिया एंड रोज। अपनी कैंडल को जो है अपने वो ऑयल लगाना है, ऑयल से अच्छे से जो है उसके ऊपर ऐसे से उसको रब कीजिए। उसके बाद कैंडल्स को जला दीजिए, ठीक है। एंड स्पीक अलाउड, जो मैं चाम बोलने जा रही हूँ, फिर कैंडल्स जला के आपने वो चाम बोलना है। This room is my temple, my altar to love, I light the flame, I fan the flame, each candle I burn is a wish I desire and I will be desired in return, so it is. तो यहाँ पे वो मेक ए विश का कार्ड आया ना, तो उस विश को मांगने का बस मैं कह सकती हूँ कि एक तरीका, एक रिचुअल मैंने आपको यहाँ बता दिया है जिसको आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। It is safe to try, no worries, कोई डाउट नहीं लेकर के आना है और अच्छे से इसको परफॉर्म कीजिए। तो सेजिटेरियस, आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई है और आप सबको अगर हमारी रीडिंग्स पसंद आ रही हैं, आप अपना पर्सनल सेशन हमारे साथ बुक करना चाहते हो तो नीचे दिए गए नंबर पे हमसे संपर्क कर सकते हो। आप इंस्टा पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं और इंस्टा पे भी डायरेक्ट मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। Thank you so much for watching.